हैलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, फाइनली यहाँ पर steel authority of India limited की तरफ से वैकेंसी आ गई है। जैसा कि मैंने आप लोग को कुछ दिन पहले एक पेपर कटिंग बताया था कि सेल बोकारो में आप लोग का वैकेंसी आने वाला है, और आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स, बोकारो स्टील प्लांट में वैकेंसी आ गई है। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बना रहे हैं ताकि आप लोग को पूरी जानकारी मिले किस पोस्ट के लिए कितना वैकेंसी है, कितना वैकेंसी है, फिर आपका सैलरी भी इंक्रीज कर दिया गया फ्रेंड्स, तो आप लोग को पूरी जानकारी मिलेगी। तो आइए हम लोग शुरुआत करते हैं, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप लोग को हर अपडेट मिलता रहे। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर an opportunity to join SAIL Bokaro steel plant, SAIL refractory unit and SAIL colliery division, तीन पोस्ट के लिए यानी तीन डिवीजन के लिए यहाँ पर वैकेंसी आई है, जो कि बोकारो के ही अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये देखिए कंसल्टेंट ग्रेड ई थ्री के लिए वैकेंसी है, जिसमें रेडियोलॉजी के लिए एक है, साइकेट्री के लिए एक है, फिर आपका क्रिटिकल केयर, पेडियाट्रिक्स के लिए एक है, रेडियोथेरेपी के लिए एक है, और जनरल मेडिसिन के लिए दो वैकेंसी है। फिर यहाँ पर आपका फिर एनेस्थेसिया के लिए एक है, ऑब्स्टेट्रिक एंड गायनोलॉजिस्ट के लिए एक है, और सर्जरी के लिए एक है, ठीक है। फिर यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर के लिए वैकेंसी आई है बी एस एल यानी बोकारो स्टील प्लांट में टोटल आठ वैकेंसी है। फिर आपका जे जी ओ एम यानी यह आपका ग्रुप ऑफ माइंस के अंतर्गत है, ठीक है, जिसमें दो पोस्ट टोटल आई है। फिर आगे देखते हैं हम लोग यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर के लिए वैकेंसी है, बी एस एल में एक है, ग्रुप ऑफ माइंस में एक है, और सी डी में भी एक है, ठीक है। फिर आपका मैनेजमेंट ट्रेनिंग, मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए वैकेंसी है जिसका ग्रेड ई वन है, जिसमें ग्रुप ऑफ माइंस में टोटल तीन वैकेंसी है। फिर आपका असिस्टेंट मैनेजर सेफ्टी के लिए टोटल चार वैकेंसी है दोस्तों। आगे देखते हैं हम लोग, फिर आपका Diploma वालों के लिए भी है और I T वालों के लिए, तो वीडियो के अंत तक बना रहे हैं फ्रेंड्स। ये अब देखिए यहाँ पर group post, post in non executive cadre, तो आगे यहाँ पर Diploma वालों के लिए तो आप लोग देख सकते हैं बी एस एल, ये जो दिया हुआ यूनिट, यूनिट का नाम है, ठीक है। B S L Bokaro steel plant में मैकेनिकल के लिए पंद्रह वैकेंसी है टोटल, जिसमें यू आर के लिए आप लोग देख सकते हैं, एस सी के लिए, एस टी के लिए, ओ बी सी के लिए और ई डब्ल्यू एस के लिए, ठीक है। फिर यहाँ पर ग्रुप ऑफ माइंस, इसमें भी मैकेनिकल के लिए टोटल सोलह वैकेंसी है। फिर सी डी कॉलरी डिवीजन के लिए मैकेनिकल में तीन वैकेंसी है। फिर से आपका यहाँ पर देखिए टोटल कितने हो गए मैकेनिकल वैकेंसी, पंद्रह सोलह इकतीस तीन चौंतीस, तो मैकेनिकल में टोटल थर्टी फोर वैकेंसी है। फिर आगे देखते हैं मेटलर्जी, मेटलर्जी में टोटल आठ वैकेंसी है बोकारो स्टील प्लांट में। फिर आपका B S L Bokaro steel plant chemical के लिए तीन वैकेंसी है। फिर आगे देखते हैं हम लोग यहाँ पर, अब देखिए B S L Bokaro steel plant के लिए इलेक्ट्रिकल के लिए पंद्रह वैकेंसी है। फिर आपका ग्रुप ऑफ माइंस के लिए सोलह वैकेंसी है, और सी डी कॉलरी डिवीजन के लिए एक वैकेंसी है, और एस आर यू डिवीजन के लिए दो वैकेंसी है, ठीक है। फिर बोकारो steel plant instrumentation and automation के लिए तीन वैकेंसी है।
सिविल के लिए चार वैकेंसी है और फिर आपका सिरामिक्स के लिए एक वैकेंसी है। तो ये फ्रेंड्स आपको Diploma वालों के लिए, और ये देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर जो हैश टैग का मार्का लगा है, यहाँ पर देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल वालों के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। इंपॉर्टेंट अपडेट यह है कि candidate selected as a O C T T यानी operator cum technician training electrical for Jharkhand group of mines will have to acquire the electrical supervisor certificate of competency, ठीक है। H V A C installation slash H V overhead lines covering mining installation failing which they do not be eligible for promotion. यानी इनका कहने का मतलब फ्रेंड्स कि आप लोगों का जो इलेक्ट्रिकल वाला स्टूडेंट है group of mines, Jharkhand group of mines में इनका यहाँ पर सिलेक्शन होता है, ठीक है। तो अगर आपके पास, अगर आप, आप लोगों के पास electrical supervisor certificate of competency है तभी आप लोगों का प्रमोशन होगा, नहीं तो प्रमोशन नहीं होगा। इसका ये कहने का मतलब नहीं कि आप लोग फॉर्म नहीं भर सकते, फॉर्म भरिएगा आप लोग का प्रमोशन नहीं होगा आगे, ठीक है। तो आप लोग आगे देख लीजिएगा। फिर आगे देखते हैं यहाँ पर माइनिंग फोरमैन ग्रेड थ्री के लिए एस थ्री, फिर यहाँ पर टोटल नौ वैकेंसी है। फिर सुपरवाइजर ग्रेड के लिए टोटल छः वैकेंसी है। माइनिंग मेट के लिए टोटल बीस वैकेंसी है, ठीक है। बहुत ही अच्छा खासा वैकेंसी है। Attendant cum technician training heavy motor vehicle के लिए चौंतीस वैकेंसी, बहुत ही अच्छा खासा वैकेंसी आ रहा है फ्रेंड्स। माइनिंग सरदार के लिए पचास वैकेंसी है। फिर attendant cum technician training electrician के लिए एस आर यू में चार वैकेंसी है और सी डी में भी चार वैकेंसी है। तो ये टोटल वैकेंसी हो गई। अब हम लोग बात करेंगे कि फॉर्म फी कितना लगने वाला है, क्या क्या इन्होंने बताया, पूरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो ये देख लेते हैं हम लोग, यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर पूरा जानकारी दी गई कि क्या क्या आप लोगों को चाहिए, मिनिमम एक्सपीरियंस, क्या क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, ठीक है। तो आगे देखते हैं हम लोग। देखिए Diploma वालों के लिए है, मैट्रिकुलेशन के साथ साथ तीन साल का पॉलिटेक्निक होना चाहिए, Diploma होना चाहिए, ठीक है। ये देखिए सारी जानकारी दी गई है, आप लोग देख लीजिएगा। इसको मैं पीडीएफ को मैं Telegram channel पर अपलोड कर दूंगा, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं फ्रेंड्स, फिजिकल स्टैंडर्ड भी दिया गया है। तो फिजिकल स्टैंडर्ड ई थ्री और ई वन ग्रेड के लिए पूरी जानकारी दी गई है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग physical standard non executive grade यानी operator, operator cum technician training और फिर अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग के लिए मिनिमम हाइट मांगा जा रहा है मेल के लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर, फीमेल के लिए एक सौ तैंतालीस सेंटीमीटर, मिनिमम वेट है पैंतालीस किलोग्राम, फिर आपका ये चेस्ट वगैरह ये सब है, ठीक है। फिर आगे देख लेते हैं विजुअल, विजुअल स्टैंडर्ड भी है, ठीक है, आप लोग देख लीजिएगा। Six by nine both eye with और without glasses after the age of thirty five years on one step reduction reduction, ठीक है। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। और देखिए फ्रेंड्स आप लोग का देखिए सैलरी बढ़ा दिया गया है, ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग वाले हैं उनका देखिए सैलरी अब कितना हो गया, छब्बीस हज़ार छः सौ से अड़तीस हज़ार नौ सौ बीस, ठीक है। और ITI वालों के भी पच्चीस हज़ार सत्तर रुपया से पैंतीस हज़ार सत्तर रुपया ये कर दिया गया है। दो ईयर का ट्रेनिंग में भी आपको अब ट्रेनिंग में सैलरी ज़्यादा मिलेगा। पहले ITI वालों को कम मिलता था, तो देखिए ITI वालों को बारह हज़ार नौ सौ मिलेगा फर्स्ट ईयर में, और सेकेंड ईयर में पंद्रह हज़ार मिलेगा। और फिर Diploma वालों को सोलह हज़ार एक सौ और अठारह हज़ार तीन सौ, ये आप लोग का अब ट्रेनिंग के दौरान पैसा मिलने वाला है।
फॉर्म फ़ी की बात करें तो फॉर्म फ़ी पाँच सौ रुपया एस सी यानी ओ सी ओ सी टी टी के लिए, ठीक है, जो ई डब्ल्यू एस जनरल और ओ बी सी के अंदर आता है पाँच सौ, फिर एस सी एस टी के वालों के लिए डेढ़ सौ रुपया, फिर I T I वालों के लिए तीन सौ रुपया लगने वाला है, जो E W S O B C और जनरल से बिलोंग करते हैं। S C S T P W D के लिए सौ रुपया लगने वाला है और एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए सात सौ रुपया फॉर्म फ़ी लगने वाला है और इधर दो सौ रुपया लगने वाला है, ठीक है। अब हम लोग बात करें इसका सिलेबस फ्रेंड्स, तो पूरी जानकारी दी गई है। चलिए सिलेबस बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, वीडियो बहुत ही लंबा हो जा रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना ताकि आप लोग को हर अपडेट मिलता रहे। Thank you friends.